It's not a game, it's a rich thing.
Hello friends, welcome to my YouTube channel. यहाँ पे 30% crypto tax लगने के बाद अब यहाँ पे जो हमारे पास डेटा आया है वो काफ़ी डरावना है। यहाँ पे जितने भी इंडियन क्रिप्टो एक्सचेंज है यहाँ पे उनका डेटा आ चुका है और ये डेटा शो करता है कि जितने यहाँ पे ट्रेडर्स हैं इंडिया में वो इस टैक्स से खुश नहीं है। ये जो डेटा है काफ़ी मतलब देख के बुरा लग रहा है। बहुत सारे लोगों ने ये जितने भी एक्सचेंज हैं इंडियन उसको छोड़ के जा चुके हैं। यहाँ पे पहले हम आपको वो डेटा दिखाते हैं। यहाँ पे आप देखेंगे पहले हमारे पास जो डेटा है वो वजीरेक्स एक्सचेंज का है। यहाँ पे आप देखेंगे 1 अप्रैल से पहले जो इस एक्सचेंज का ट्रेड वॉल्यूम था वो 212 मिलियन डॉलर के बराबर था, लेकिन वही 1 अप्रैल के बाद जब ये आ गया कि ये टैक्स लागू हो चुका है, उसके बाद आधे से ज़्यादा लोगों ने, जितने भी लोगों ने इसमें crypto रखा था वो या तो ट्रांसफ़र कर चुके या तो वो अपने पैसे बैंक अकाउंट में मंगा चुके थे, क्योंकि उन्हें 30% टैक्स नहीं देना था, क्योंकि अब वो इस तरीके से trading करना चाहते हैं ताकि उनका पैसा सेफ रहे। यहाँ पे बोलूँ तो जो मैंने पहले ही बता दिया था कि बहुत सारे लोगों ने अपने Cryptocurrency को ट्रांसफ़र किया है, बहुत सारे ऐसे कमेंट्स आए थे जो इस बात को नहीं मान रहे। अब हमारे पास डेटा आ चुका है जो यहाँ पे ट्रेड वॉल्यूम 212 मिलियन डॉलर का था वो घट के 89 मिलियन डॉलर का हो गया है, मतलब आधे से ज़्यादा ट्रेड वॉल्यूम हो गया है। मतलब यहाँ पे आधे से ज़्यादा ऐसे अमाउंट है जो कि ट्रांसफ़र किए जा चुके हैं या फिर बहुत सारे लोगों ने अपने crypto को सेल कर दिया है। यहाँ पे आप देखेंगे ये जो वॉल्यूम है काफ़ी ज़्यादा डरावना है, एक ही दिन में इतना खतरनाक यहाँ पे डिप देखने को मिला है। ये जो मैं बता रहा हूँ ये आप वॉल्यूम देख सकते हैं कॉइनगेको पे। कॉइनगेको पे आएंगे, वजीरेक्स एक्सचेंज का सारा डेटा आप यहाँ पे देख सकते हैं। और अगर बात करूँ अभी आगे और भी महीना आने वाला है तो ऐसे में इंडियन एक्सचेंज के लिए बुरा टाइम आ सकता है। तो जिन लोगों को टैक्स देना है वो फिलहाल सेफ हैं, या फिर अगर मैं बात करूं जो लोग लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना चाहते हैं वो भी सेफ है। मुझे लगता है ये 30% टैक्स ज़्यादा दिन नहीं चलेगा, लेकिन ऐसे में जो लोग अभी डर के ये सेल कर रहे हैं, पैनिक सेलिंग हुई है, प्लस बहुत सारे लोगों ने ट्रांसफ़र किया है, तो ऐसे में जो इंडियन एक्सचेंज है उनके लिए बुरा टाइम है। वही अगर हम coin DCX की बात करें, जो ट्रेड वॉल्यूम यहाँ पे 36 मिलियन का था वो घट के हो गया 10 मिलियन का। तो यहाँ पे मतलब 60 to 70% लोगों ने coin DCX का जो जितने भी पैसे रखे थे वो यहाँ पे ट्रांसफ़र कर चुके हैं और सेल कर चुके हैं। तो ये जो दोनों डेटा है, coinswitch kuber का भी सेम डेटा है। यहाँ पे बता दूं इंडियन जो एक्सचेंज है वहाँ पे 1% TDS 1 जुलाई से कटेगा। तो ऐसे में आपका जब TDS cut रहा है तो आपका जो भी प्रॉफिट होगा उस पर फ्लैट 30% टैक्स देगा। और crypto में जो अच्छे ट्रेडर्स हैं वो अच्छा खासा प्रॉफिट निकालते हैं, लेकिन इतना ज़्यादा टैक्स लग रहा है कोई भी शेयर नहीं करना चाहता डेटा। मैं बता दूं 30% टैक्स बहुत ज़्यादा था ही, लेकिन सेट ऑफ भी नहीं कर सकते। तो ऐसे में जो इंडियन ट्रेडर्स हैं वो घबरा गए हैं। Crypto को बहुत सारे लोगों ने अपने करियर के रूप में चुना था और एक अच्छा ग्रोथ भी लोगों को मिल रहा था, अच्छा पैसे कमा रहे थे। जब हमारे देश के युवा पैसे कमा रहे हैं, एक अच्छा ऑप्शन आया था, तो गवर्नमेंट को अच्छे से ट्रीट करना था।
लेकिन गवर्नमेंट वैसा कर नहीं पाई। तो ऐसे में एक बुरा हमें यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिल रहा है। इंडियन एक्सचेंज पे ज़्यादातर लोग ग्लोबल एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं, बहुत सारे लोग डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज यूज़ कर रहे हैं, क्योंकि इससे पहले भी लोग जब Crypto बैन था तब भी इंडिया में Crypto trading होती थी। तो फिलहाल उसी तरीके का trading हो रहा है। तो बहुत सारे ऐसे ऑप्शन हैं, अगर जो आप प्रोफेशनल ट्रेडर्स हैं आपको पता है आप कैसे अपने Crypto को सेव कर रख सकते हैं। अगर आप टैक्स देना चाहते हैं तो दीजिए, बहुत अच्छी चीज़ है, हमें टैक्स देना चाहिए। लेकिन मेन प्रॉब्लम आ रही है सेट ऑफ में, मतलब आप टैक्स देने के बाद भी अगर लॉस में है तो यहाँ पे मैं बोलूँगा गवर्नमेंट को इसके बारे में सोचना चाहिए। अगर हमारे जो ट्रेडर्स हैं वो लॉस में है तब वो टैक्स किसी काम का नहीं रहेगा। टैक्स देने में तभी मज़ा आता है जब हम प्रॉफिट में हों। तो ऐसे में ये जो डेटा है काफ़ी डरावना है। मुझे लग रहा है कि आने वाले टाइम में हो सकता है और बहुत सारे लोग जो Crypto ये जितने भी एक्सचेंज है वो अपना जो Crypto एसेट है वो ट्रांसफ़र करें। फिलहाल डेटा तो ट्रांसफ़र होगा, अब नए दिक्कत ये आएगी नए लोग जो जुड़ेंगे वो इस पर Crypto बाय नहीं करेंगे। ऐसे में जितने भी Crypto इंडियन एक्सचेंज हैं यहाँ पे थोड़ा प्रॉब्लम हमें देखने को मिलेगा। तो हम देखते हैं फिलहाल इस टैक्स को लेके इस 6 महीने में क्या रिजल्ट आता है। फिलहाल ये जो 6 महीने हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है crypto tax को लेके। प्लस हम यहाँ पे अगर हम बात करें, बहुत सारे लोग अभी जो डरे हुए हैं सोच रहे हैं ये एक्सचेंज भाग जाएगी, तो ऐसा नहीं है, दोनों एक्सचेंज सेफ है। वजीरेक्स एक अच्छा एक्सचेंज है, यहाँ पे आपके पैसे सेफ हैं। बस आपको जो बहुत सारे लोगों ने अपने जो यहाँ पे फंड ट्रांसफ़र किए हैं वो टैक्स से, जो ये टैक्स है वो खुश नहीं है, उसके चलते हुआ है। तो यहाँ पे मुझे लगा ये डेटा आपको शो करना चाहिए कि हर तरीके की न्यूज़ अपडेट आपको मिलनी चाहिए। न्यूज़ अपडेट आपको करंट टाइम पे मिलेगा तो आप अपडेट रहेंगे, आप अवेयर रहेंगे आपके फंड को क्या करना है। तो अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप कमेंट करके बताइएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा। आऊँगा दोस्तों ऐसे ही न्यूज़ अपडेट डेली मैं देता रहूँगा। आप मेरे यूट्यूब चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। तो अभी इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। तब तक आऊँगा नए वीडियो में किसी बहुत बेहतरीन टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।